हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश पटवारी 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आए हैं और आज 20 अप्रैल 2nd shift का एनालिसिस हम कवर करेंगे। इससे पहले हम 1st shift का आपको दे चुके हैं। यहाँ पर आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं उन वीडियोस को, सभी वीडियोस आपको व्यवस्थित रूप से मिल जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको मिले तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और टेलीग्राम पर जो भी करंट की अपडेट होती है या चैनल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट लेवल की अपडेट होती है आपके लिए, वो सारी चीज़ें हम टेलीग्राम पर अपडेट करते हैं, तो आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन करके रखिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। और अगर आप चाहते हैं कि पीडीएफ आपको आसानी से मिल जाए तो ये तीन स्टेप है, इनको आसानी से फॉलो कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं होगी और आसानी से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। क्लियर है? और ये हमारी पटवारी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, सभी आठों सब्जेक्ट के कंप्लीट डिटेल के साथ में हम क्वेश्चंस कवर करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखें लास्ट तक। अगर आगे आने वाले दिनों में कभी भी आपका एग्जाम है किसी भी शिफ्ट में, तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चंस जरूर से सेंड करें ताकि हम आपको एग्जैक्ट एनालिसिस प्रोवाइड कर पाएँ और सबसे सटीक डेटा आपको दे पाएँ। तो आप इन नंबर को सेव करके रखिएगा, जब भी आपका एग्जाम हो आप हमें क्वेश्चंस जरूर से सेंड करिएगा। देखिए फाइनली स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर शेयर नहीं किया है अपने दोस्तों के साथ में तो शेयर इस वीडियो को जरूर से करें। इसके अलावा गाइस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखें ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। आइए स्टार्ट करते हैं जीके और करंट अफेयर से। पहला क्वेश्चन हमारा पूछा गया है, अनिल काकोडकर का संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? पहला क्वेश्चन यही बना है आपका अनिल काकोडकर से। तो इनके बारे में हम हमारी वीडियोस में काफी बार आपको पढ़ा चुके हैं। बड़वानी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अनिल काकोडकर मध्य प्रदेश के बड़वानी जिले में पैदा हुए। भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के पूर्व अध्यक्ष हैं ये। अनिल काकोडकर को मध्य प्रदेश का साइंस मैन भी कहा जाता है। और अनिल काकोडकर भारतीय परमाणु वैज्ञानिक और यांत्रिकी अभियंता है। वह परमाणु, भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष और भारत सरकार के संपर्क में थे। क्लियर है? उन्नीस सौ छियानवे से 2000 तक भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र था ट्राम्बे, यहाँ पर ये कार्यकारी प्रमुख रहे थे। कौन? अनिल काकोडकर, याद रखिएगा। इसके अलावा 26 जनवरी 2009 को भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से इनको सम्मानित किया गया। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा, अनिल काकोडकर को पद्म विभूषण कब मिला था? 26 जनवरी 2009 को कौन सा पुरस्कार मिला था? पद्म विभूषण। इसके अलावा 1974 से उन्नीस सौ अंठानवे में, है ना, 1974 और उन्नीस सौ अंठानवे में भारत के कामकाज के लिए प्राथमिक तौर पर वास्तुकारों की कोर कमेटी जो थी, ये टीम थी एक, इसके सदस्य भी ये रहे थे। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, लीलावती पुस्तक के लेखक कौन है? तो लीलावती पुस्तक के लेखक है भास्कराचार्य, इनका नाम है। लीलावती पुस्तक के लेखक भास्कराचार्य है और वह वैदिक परंपरा के संदर्भ ज्योतिष शास्त्र थे। क्लियर है? अगली बात करें पॉइंट की, तो पुस्तक को 1150 ईस्वी में उनके मुख्य कार्य के पहले खंड के रूप में लिखा गया था और जिसे सिद्धांत शिरोमणि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, ओलंपिक पदक विजेता पहली भारतीय महिला कौन है? ओलंपिक पदक विजेता पहली भारतीय जो महिला है इनका नाम है कर्णम मल्लेश्वरी, याद रखिएगा।
कर्णम मल्लेश्वरी एक भारतीय भारोत्तोलक है और 2000 में सिडनी में ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली महिला बनी है ये। वह देखिए उन्नीस सौ चौरानवे में इस्तांबुल में भारोत्तोलन वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई थी और इस चैंपियन में चैंपियनशिप में चैंपियन बनने वाली पहली भारतीय महिला ये बनी थी इस्तांबुल में भारोत्तोलन वर्ल्ड चैंपियन में। क्लियर है? तो आप याद रखिएगा इनके बारे में। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, अभी हाल ही में नई रेलवे लाइन किस राज्य में बनी है? ये 111 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन बनी है। रेलवे लाइन का कोई अनावरण किया गया है अभी हाल ही में, तो वो किस राज्य में किया गया है? बेसिकली ये क्वेश्चन पूछा है। तो मुझे जहां तक लग रहा है क्वेश्चन आपका जो भी पूछा हो ये डिटेल मुझे मिली है। म्यांमार सीमा तक भारतीय रेलवे का विस्तार करने के लिए सरकार ने 111 किलोमीटर लंबी इम्फाल और मोरे रेल लाइन को मंजूरी दी है। तो इस तरह से आपका जो भी क्वेश्चन हो आप कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी हमें इस ये एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं मिल पाया, इतना ही मिला है अभी हाल ही में। अभी हाल ही में नई 111 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन का अनावरण कहां पर किया गया, इस तरह से हमें क्वेश्चन मिला है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, उज्जैन के योगेश मालवी किस खेल से संबंध रखते हैं? तो उज्जैन के योगेश मालवी का जो संबंध है ये मलखम्ब से है। मलखम्ब के कोच ये हैं बेसिकली, इतना आप याद रखिएगा। उज्जैन के मलखम्ब कोच योगेश मालवी भारत सरकार राष्ट्रीय खेल अवार्ड द्रोणाचार्य से सम्मानित है। क्लियर है? और 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस पर पहली बार मलखम्ब के क्षेत्र में द्रोणाचार्य अवार्ड किसी को दिया गया? तो याद रखिएगा मलखम्ब के क्षेत्र में पहली बार द्रोणाचार्य जो अवार्ड दिया गया ये योगेश मालवी को दिया गया, जिनका संबंध उज्जैन से है, और 29 अगस्त को ये खेल दिवस के अवसर पर दिया गया। योगेश मलखम्ब के ऐसे पहले कोच हैं जिन्हें इस अवार्ड से नवाजा गया है, तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। स्टेटिक जीके बेस्ड क्वेश्चन बन चुका है आपका, आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 13 अक्टूबर 2022 को चौथे वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत किस राज्य में की? तो इसकी शुरुआत इन्होंने की है हिमाचल प्रदेश में। देखिए देश में चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस 13 अक्टूबर 2022 को नई दिल्ली से अम्ब अंदौरा के बीच में शुरू हुई है और हिमाचल प्रदेश से चलने वाली यह पहली वंदे भारत ट्रेन एक्सप्रेस है। भारत में अब तक एक वंदे भारत ट्रेन दिल्ली से वाराणसी के बीच चलती है। पहली जो वंदे भारत ट्रेन है ये दिल्ली से वाराणसी के बीच में चलती है। दूसरी ट्रेन दिल्ली से कटरा के बीच में चलती है, कटरा के बीच में। इसके अलावा तीसरी वंदे भारत एक्सप्रेस को पीएम मोदी ने हाल ही में गुजरात से गांधीनगर, गुजरात की गांधीनगर से हरी झंडी दिखाई, जो कि गांधीनगर से मुंबई के बीच में चलाई जाएगी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में सियोल पुल का, सियोम पुल इसका नाम है, इसका उद्घाटन किया है? तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सियोम पुल का जो उद्घाटन किया है ये अरुणाचल प्रदेश में किया है, याद रखिएगा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में सियोम पुल का उद्घाटन किया। साथ ही 19वीं सीमा सड़क संगठन द्वारा पूरी तरह से 27 बुनियादी परियोजना का उद्घाटन भी इन्होंने किया है। और 724 करोड़ रुपए की लागत से तैयार इस प्रोजेक्ट से भारत की सीमा पर और विशेष रूप से मैसेज से अरुणाचल तक चीन से लगी सीमा पर बुनियादी सुविधाओं का विस्तार किया जाएगा। और ये जो पुल है 100 मीटर लंबा है और श्योम नदी पर ये बेसिकली बनाया हुआ है, तो क्वेश्चन बन सकता है किस नदी पर है, और इस पुल से स्थानीय लोगों को भी विनाश में मदद मिलेगी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, गुप्त गोदावरी मध्य प्रदेश में कहाँ बहती है? तो गुप्त गोदावरी मध्य प्रदेश में चित्रकूट में बहती है, आप याद रखिएगा। मध्य प्रदेश के चित्रकूट जिले में एक छोटी सी नदी है जो भूमिगत गुफा में बहती है और यह गुफा गुप्त गोदावरी कहलाती है। यहाँ के बारे में पौराणिक मान्यता है कि त्रेता युग में यहाँ भगवान श्री राम, माँ सीता और लक्ष्मण ने अपने वनवास के शुरुआती दिन बिताए थे। वनवास के दौरान भगवान राम इस गुफा में रुके थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन है आपका, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? सही जवाब रहेगा उन्नीस सौ बहत्तर में वन्य जीव संरक्षण जो अधिनियम लागू किया गया ये क्या किया आपका उन्नीस सौ बहत्तर में, आप याद रखिएगा। उन्नीस सौ बहत्तर में भारत की संसद का एक अधिनियम है जो जीवों और जीवों के संरक्षण के लिए लागू किया गया और इससे एक दिन पहले भी क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम से, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन इस तरह से पूछा है कि किस जीव के संरक्षण के लिए बेसिकली ये चलाया गया था, इस तरह से क्वेश्चन बना था। उन्नीस सौ बहत्तर में से पहले भारत में केवल पांच नामित राष्ट्रीय उद्यान थे और इस अधिनियम के अनुसार शिकार, दोहन और पशुओं को नुकसान पहुंचाना सख्त वर्जित है। इसने वन टैपिंग पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, महात्मा गांधी की यंग इंडिया नामक पत्रिका कब प्रकाशित की गई थी या हुई थी? तो ये जो पत्रिका प्रकाशित हुई थी ये हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ इकतीस के बीच में। क्लियर है, उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ इकतीस तक ये प्रकाशित हुई थी, ये आप याद रखिएगा, इसके बीच तक ये प्रकाशित हुई थी। यंग इंडिया एक साप्ताहिक पत्रिका थी और इसे अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित किया गया था। इसे महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित किया गया था और उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ इकतीस तक ये छपी गई थी। इस पत्रिका का उपयोग गांधी जी ने अहिंसा के अपने अनूठे विचार को फैलाने के लिए किया था और इसके उपयोग के माध्यम से अंग्रेजों से स्वतंत्रता पाने की योजना भी बनाई थी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, भारत में जीएसटी कब लागू किया गया था? तो भारत में जीएसटी की जो शुरुआत हुई थी या लागू हुई थी ये हुई थी एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को। जीएसटी एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को पारित किया गया था और विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं ने संबंधित राज्य माल और सेवा कर विधेयक पारित किया। जीएसटी संबंधित विधेयक को सबसे पहले असम राज्य ने बारह अगस्त दो हज़ार सोलह को पारित किया था। और जीएसटी लागू करने वाला देश कौन सा है पहला? तो फ्रांस पहला देश है जीएसटी लागू करने वाला। पूरे यहाँ पर डिटेल हमने बता दी है। और गाइज आपको बता दें ये सभी क्वेश्चंस आज के आपकी आई हुई एग्जाम के हैं और कुछ बता रहे थे हमें कि और भी अच्छे खासे क्वेश्चंस देखने को मिले, बट ज़्यादातर जो क्वेश्चंस आज देखने को मिले हैं वो करंट अफेयर से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस थे करंट अफेयर के, तो और एग्जैक्ट क्वेश्चंस याद नहीं रहे क्योंकि डीपली क्वेश्चंस पूछे गए थे, इसलिए इतने ही क्वेश्चंस हमें मिल पाए हैं। अब हम साइंस की ओर आगे बढ़ते हैं। साइंस की ओर आगे बढ़े उससे पहले बता दें हमारी पटवारी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की और एमपीएसआई की स्पेशल टेस्ट सीरीज है। ये दोनों जो टेस्ट सीरीज है इसमें आपको जो पटवारी में क्वेश्चंस बन रहे हैं बिल्कुल नए पैटर्न के टेस्ट टेस्ट और यहाँ पर कंटेंट आपको इसमें प्रोवाइड किया जाएगा, तो आप एक बार जरूर से विजिट करिएगा। गाइज नया कंटेंट इन्हीं में आपको देखने को मिलेगा। क्लियर है? इसके अलावा गाइज हमारे पीएससी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, हमारी ई बुक है 2023 की एमपी करंट अफेयर की, ये 2022 की, इन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में डालिए। एप्लीकेशन को डाउनलोड करके कंप्लीट डिटेल यहाँ पर आप ले सकते हैं। क्लियर है? साइंस की बात करेगा, साइंस का पहला क्वेश्चन है मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? चैम्बर की बात की जा रही है, चार होते हैं, आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कैल्शियम ऑक्साइड है ना, कैल्शियम ऑक्साइड का दूसरा नाम क्या है? तो बिना बूझा चूना या दग्ध चूना इसको बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है पीबी का रासायनिक नाम क्या है? तो सीसा यह होता है। वायरस से होने वाले रोग कौन सा है? यह ऑप्शन में आपको एक दे रखा था इनमें से, तो चेचक, सामान्य सर्दी जुकाम, chicken pox, influenza, genital herpes, measles, rabies, Ebola, polio, rats, ये जो है ये वायरस से होने वाले रोग के उदाहरण हैं। तो आप देख लीजिएगा इनमें से ऑप्शन में आपको एक मिला होगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर से बात करें हम, एचटीएमएल का पूरा नाम पूछा, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज ये होता है और ये पहले भी पूछा जा चुका है, वापस से रिपीट हुआ है। सीपीयू का कार्य पूछा है आपसे, ये भी एक दिन पूछा जा चुका है, वापस से रिपीट हुआ है। कंप्यूटर से जुड़ी हुई सभी डिवाइसों और उनके सारे कार्यों को नियंत्रित करने का काम होता है सीपीयू का। अगला क्वेश्चन पूछा गया है जो अपनी हैकिंग स्किल का उपयोग अवैध कार्यों के लिए ना करके नैतिक और लीगल तरीके से साइबर स्पेस की कमियों को ढूंढकर उसे ठीक करने का काम करता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे एथिकल हैकिंग बोला जाता है, एथिकल हैकिंग उसको बोला जाता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन बना है, मेमोरी से क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कट और पेस्ट की शॉर्टकट की क्या होती है, इससे क्वेश्चन बना है। तो कट करने के लिए कंट्रोल, देखिए आपको हम बता दें कंट्रोल एक्स का यूज किया जाता है कट करने के लिए, काटने के लिए, और कॉपी करने के लिए किया जाता है, देखिए यहाँ पर कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी का, पेस्ट करने के लिए कंट्रोल we का, और कट करने के लिए किया जाता है कंट्रोल एक्स का। तो आप याद रखिएगा ये चीजें हैं, आप आसानी से इसमें याद रख सकते हैं। कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी, कट करने के लिए कंट्रोल एक्स और चिपकाने के लिए यानी पेस्ट करने के लिए कंट्रोल we का यूज किया जाता है। आपको हम बता रहे हैं, आप आसानी से याद रख सकते हैं। फुल फॉर्म से क्वेश्चन बने हैं, एंटीवायरस से वायरस अच्छे खासे क्वेश्चंस देखने को मिले, इनपुट आउटपुट जैसा कि पूछे गए हैं, और नेटवर्किंग से क्वेश्चन बने हैं, एक्सेल, पावर पॉइंट और एक्सेल, पावर पॉइंट और ऑफिस, क्लियर है, और एम एस वर्ड, इनसे लगातार आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं। और इंटरनेट से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आप देख लीजिएगा इनको। हिंदी की बात करें, लोकोक्ति मुहावरे से क्वेश्चन बने, क्रम से जमाना पैराजंबल वाले, शुद्ध अशुद्ध वर्तनी, एक वचन बहुवचन, रचनाएं आपकी पूछी जा रही है, अनेकार्थी शब्द हो गए, तत्सम तद्भव हो गए, वाच्य और कारक से क्वेश्चन बन रहे, संधि समास और छंद, इनसे भी टॉपिक आपके पूछे जा रहे हैं डेली। काल से क्वेश्चन है, अलंकार से, और विलोम और पर्यायवाची भी आपके पूछे जा रहे हैं।
गाइस मैनेजमेंट में बात करें, संगठन से क्वेश्चंस बन रहे, परिभाषा और कथन वाले क्वेश्चंस बन रहे, इकोनॉमी से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, प्रबंध से, अकाउंटिंग से क्वेश्चन बन रहे हैं, मार्केटिंग से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, नियंत्रण, नियोजन, इसके अलावा विपणन से भी आपके अच्छे खासे क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। इंग्लिश में बात करें, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, पैराजम्बल वाले क्वेश्चंस मिल रहे हैं, सेंटेंस करेक्शन पूछे जा रहे हैं आपका डेली, एरर वाले क्वेश्चंस भी देखने को मिल रहे हैं, मिस स्पेल्ट आपका आ रहा है, एंटोनियम सिनोनियम से भी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। इसके अलावा आइटम्स आपका आ रहा है, एक्टिव पैसिव वॉइस से भी क्वेश्चंस बन रहे हैं। मैथ्स में नाव धारा वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं, मिश्रण वाले क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, अनुपात समानुपात आपका डेली आ रहे हैं, औसत से क्वेश्चंस बन रहे हैं, प्रतिशत से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, लाभ हानि आपका आ रहा है, एस आई सी आई अच्छे खासे क्वेश्चंस आ रहे हैं, नंबर सिस्टम से भी क्वेश्चंस बन रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन, इसके अलावा बहुपद वाले क्वेश्चंस, मेंसुरेशन वाले हो गए, बोर्ड मास से भी अच्छे खासे क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं और पाई चार्ट और बार ग्राफ भी अच्छा खासा देखने को मिल रहा है, समय कार्य, समय चाल दूरी, इन सभी टॉपिक्स आपके एग्जाम में डेली एक एक दो दो क्वेश्चंस लगातार पूछे जा रहे हैं। और ये जो परसेंटेज जो ये प्रॉफिट लॉस है, इनसे ज़्यादा क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं, ये पाई चार्ट वगैरह, तो इन टॉपिक से एस आई सी आई हो गए, इनसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं। बाकी हर टॉपिक से क्वेश्चन आपके आ रहे हैं, भले एक एक दो दो क्वेश्चन आ रहे हैं, पर पूरे टॉपिकों से आपके क्वेश्चन आ रहे हैं। रीजनिंग में आकृति से क्वेश्चन बन रहे हैं आपके और ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन बन रहे हैं आपके, पाँच से यानी ढाई से क्वेश्चन बन रहे हैं, कथन निष्कर्ष से कोडिंग डिकोडिंग आपकी आ रही है, अल्फाबेट सीरीज आपकी आ रही है, दर्पण से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, नंबर सीरीज से, इसके अलावा रैंकिंग वाले क्वेश्चन आ रहे हैं और मिसिंग नंबर से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। क्लियर है? तो इन सभी टॉपिक को आप अच्छे से कर लीजिएगा अगर आपका एग्जाम अभी नहीं हुआ है तो यहीं से टॉपिक आपके आ रहे हैं। और अब जो पैटर्न है थोड़ा सा चेंज तो नहीं हुआ है, बट जो इनके क्वेश्चंस का लेवल था ये थोड़ा सा बढ़ चुका है, ये लेवल थोड़ा हाई लेवल के आप क्वेश्चंस आपको इनमें देखने को मिल रहे हैं। तो आप अच्छे खासे प्रैक्टिस करके रखें, क्योंकि प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा अच्छी होगी आप उतनी जल्दी ही इनको सॉल्व कर पाएंगे। पूरा ए टू जेड हमने आपको बताने की कोशिश की। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा, ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले, आपके लिए और अच्छी से अच्छी वीडियोस हम लाने की कोशिश करते रहें। और इस वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। क्लियर है? और चैनल पर जो लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप ऑन करके रखें, ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। क्लियर है? ये ऑनलाइन कोर्सेस है, इनके बारे में ऑलरेडी हम डिटेल आपको बता चुके हैं। और ये दोनों नई टेस्ट सीरीज है हमारी जेल प्रहरी और सब इंस्पेक्टर की। इसके अलावा हमारी एमपी कांस्टेबल के लिए नई टेस्ट सीरीज जल्द ही आने वाली है। सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रखिएगा, सारी अपडेट आपको मिल जाएगी। इस वीडियो के पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये स्टेप फॉलो करेंगे, आसानी से आप पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर है? तो मिलते हैं हमारे कल के 1st shift और 2nd shift के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।